नमस्कार दोस्तों, KS Field पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपको जियो बैंक से personal loan की आवश्यकता है या आप loan लेना चाहते हैं, personal loan इंस्टेंटली loan लेना चाहते हैं और आप परेशान हैं, बहुत सारे ऐप पर ट्राई कर चुके हैं जहां पर आपको loan नहीं मिला है, तो आज मैं आपको बताने वाला हूं जियो बैंक से आप किस तरीके से loan ले पाएंगे। साथ ही साथ सिर्फ दो तरीके हैं loan लेने के, कौन से दो तरीके हैं, और यहाँ पर जो आपको दोस्तों ब्याज बढ़ने वाला है वो डेढ़ परसेंट महीना पड़ेगा या अट्ठारह उन्नीस परसेंट सालाना बढ़ने वाला है। तो अगर आप छः महीने या छः महीने से कम के लिए ले रहे हैं तो डेढ़ परसेंट जो है मंथली यहाँ पर आपको ब्याज देना पड़ेगा। दस लाख रुपए तक का loan है दोस्तों, और यहाँ पर आपको विदाउट क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा, यानी कि अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है नहीं है तब भी मिलेगा, सिविल स्कोर आपका है या नहीं है तब भी मिलेगा। जिन लोगों को दोस्तों loan मिल रहा है वो बहुत ही ज़्यादा खुश है और मैक्सिमम लोगों को loan मिल ही जा रहा है। पर जियो के तरफ से दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि आपको हिडन चार्ज नहीं पड़ेगा। अपने देश का बैंक है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है चाइना की या कहीं की, या कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और सभी के पास दोस्तों इनका ऐप भी है, विश्वास भी है, तो सब कुछ है। तो ऐसे में सबसे पहले मैं दोस्तों यहाँ पर इनकी वेबसाइट दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए ये वेबसाइट है दोस्तों जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ, ये रिलायंस की वेबसाइट है दोस्तों। यहाँ पर आप देखेंगे और यहाँ पर जब आप जाएंगे वेबसाइट पर दोस्तों तो यहाँ पर आपको प्रोडक्ट के अंदर, जैसे ही आप प्रोडक्ट के अंदर क्लिक करते हैं दोस्तों, ये वाला जो सेक्टर है तो यहाँ पर आपको बहुत ही शानदार ऑप्शन मिलेगा। देखिए यहाँ पर आपको बताया गया है कि आप इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए loan लेना चाहते हैं, S M S E loan business expand के लिए लेना चाहते हैं, तो यहाँ पर बताया गया है कि education, emergency, health care, hotel loan, supply chain आप किस लिए लेना चाहते हैं। तो नॉर्मल जो कि हम बात कर रहे हैं दोस्तों, अगर हम personal loan लेंगे तो सिर्फ personal loan जो है ये यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप personal loan पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके की जो प्रोफाइल है आपके सामने खुलकर आ जाएगी और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों personal loan के बारे में बताया गया है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर भी आप अगर आप जाएंगे यहाँ पर अप्लाई loan पर, तो यहाँ पर भी आपको देखिए loan देखने को मिलेगा। अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो इसके लिए है, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए यहाँ से micro finance, personal loan, two wheeler loan और फोर व्हीलर loan, तो यहाँ पर आपको मिलेगा। अब इसकी देखिए कंडीशन क्या है दोस्तों, थोड़ी सी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे तो personal loan की पूरी डिटेल यहाँ पर दी गई है। इसके साथ साथ डॉक्यूमेंटेशन की बात करेंगे दोस्तों तो डॉक्यूमेंटेशन में देखिए यहाँ पर आपके सामने आ गया, यहाँ पर आप सही से देख लें। डॉक्यूमेंटेशन में बोला है कि देखिए आपके पास वोटर का आईडी, इनमें से एक होना चाहिए, वोटर आईडी कार्ड हो, ड्राइवर लाइसेंस हो या पासपोर्ट हो, इनमें से एक चाहिए। ये आपका आईडी प्रूफ में लगेगा। इसके साथ साथ एड्रेस प्रूफ में बताया है कि भाई देखिए वोटर का आईडी आईडी भी लग जाएगी, ड्राइवर लाइसेंस, पासपोर्ट, फोन और टेलीफोन का जो बिल है, इलेक्ट्रिक बिल है, रजिस्ट्रेशन, लीज डीड वगैरह, एग्रीमेंट कुछ भी है आपको ये देना पड़ेगा। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर बताया है कि आपकी जो वैलिड फोटो है वो चाहिए। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट है दो तीन, यानी कि आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह अगर आपके पास है तो आपका काम होने वाला है। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे फीचर्स में आपको क्या बताया गया है, यहाँ पर आइए, बताया गया है कि यहाँ पर आपको देखिए नो income proof, कोई भी income proof देने की आवश्यकता नहीं है। इसके साथ साथ बताया गया है कि बारह से अड़तालीस महीने के लिए अगर आप loan लेना चाहते हैं तो इजीली मिल जाएगा। सिंप्लीफाइड एंड क्विक डॉक्यूमेंटेशन है, सब कुछ डिजिटल होने वाला है। इसके साथ साथ अट्रैक्टिव इंटरेस्ट रेट जो कि मैंने आपको बताया है, और इसके साथ साथ दोस्तों बहुत सारी प्रक्रिया है। तो आखिर इसको अप्लाई कैसे करना है, देखिए अगर आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे दोस्तों तो अप्लाई नहीं कर पाएंगे। इसके लिए मैं आपको बता दूं नंबर एक जो रास्ता है दोस्तों अप्लाई करने का, वो यहाँ पर सिर्फ, तो या तो दोस्तों आप इस नंबर पर कॉल करके, जो कि नंबर बताया गया है, यहाँ से आप अप्लाई कर पाएंगे। बाकी अलग एक और रास्ता है जो कि मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि आप इसको अप्लाई कैसे करेंगे। ऐसे में आप यहां पर आएंगे दोस्तों तो यहां पर आपको देखने को मिलेगा कि जो 19.35 पर एनम जो है आपको इंटरेस्ट रेट देखने को मिलेगा, यानी कि अगर आप एक साल के लिए लेना चाहते हैं तो 19% आपको पड़ने वाला है। दोस्तों आप किसी भी बैंक में देख लें, 15, 16, 17% आपको सभी जगह देखने को मिलेगा। के लिए अप्लाई कैसे करना है, एक तो मैंने आपको नंबर बताया, और दूसरा दोस्तों आपके पास अगर जियो का सिम है तो आपके पास जियो का ऐप भी होगा, माई जियो ऐप, और अगर नहीं है तो आप इसको इंस्टॉल कर लें, प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा, और उसको दोस्तों आगे अपने मोबाइल से रजिस्टर्ड करके आगे बढ़ें। बस आपको माई जियो ऐप जो है इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप जैसे ही आप ऐप के अंदर जाएंगे तो स्टार्टिंग में ही आपको ईजी जी ओ वी का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आगे खुल जाएगा और यहाँ पर बोलेगा कि लेट्स स्टार्टेड, यानी कि इसको ओपन करना है। आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये आगे बढ़ जाएगा और आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको जो है personal loan, instant personal loan, easy loan वगैरह जैसे ऐड आपको ऊपर ही देखने को मिलेंगे कि जो कि माई जियो ऐप पर देखने को मिलेंगे, और माई जियो ऐप की तरफ से ही आपको यहाँ से जाना पड़ेगा। इसके लिए दोस्तों आपको अप्लाई नाउ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे दूसरा पेज ये वाला खुल जाएगा और यहाँ पर पूछा जाएगा कि आप जो है कितना लोन लेना चाहते हैं। देखिए यहाँ पर है कि पचास हज़ार से कम लेना चाहते हैं, पचास हज़ार से एक लाख लेना चाहते हैं या एक लाख से दो लाख लेना चाहते हैं। इसके आप स्क्रॉल करेंगे दोस्तों नीचे तो और भी ज़्यादा देखने को आपको कैटेगरी मिलने वाली है, क्योंकि नीचे आप इसको स्क्रॉल करेंगे दस लाख रुपए तक आपको देखने को मिल जाएगा। तो जो भी आप लोन लेना चाहते हैं दोस्तों उसको सिलेक्ट करेंगे। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे दोस्तों आप नेक्स्ट ऑप्शन पर आ जाएंगे और यहाँ पर आपसे personal loan की जो है डिटेल पूछी जाएगी कि आप जो है किस सेक्टर में आते हैं, यानी कि आप पब्लिक लिमिटेड कंपनी में काम करते हैं, प्राइवेट कंपनी में काम करते हैं, गवर्नमेंट की किसी स्कीम में काम करते हैं या अदर। तो अगर आप प्राइवेट हैं दोस्तों तो अपने हिसाब से यहाँ पर अदर पर क्लिक करेंगे, और अगर सरकारी नौकरी करते हैं तो ऊपर वाले पर दोस्तों आसानी से आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद देखिए जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरीके से प्रोसेसिंग होगी और यहाँ पर प्रोसेस टू अप्लाई पर क्लिक कर देना है। बस जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे आपसे कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी, यानी कि एप्लीकेशन की डिटेल। यहाँ पर आपको पैन नंबर देना है, आपको पैन नंबर पर जो नाम है वो देना है, सिलेक्ट योर जेंडर देना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ देनी है और यहाँ पर एकेडमिक क्वालिफिकेशन देनी है। नीचे आएंगे दोस्तों थोड़े से और ऑप्शन मिलेंगे। इसके साथ साथ डेट ऑफ बर्थ आएगा, यहाँ पर एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, मोबाइल नंबर आएगा और ईमेल आईडी आएगी। ये सारे के सारे डॉक्यूमेंटेशन आपको कंप्लीट करने हैं। इसके साथ दोस्तों फिर एप्लीकेशन यहाँ पर जाकर आप सेव करेंगे, आगे जाएंगे, एड्रेस मांगा जाएगा, पिन कोड मांगा जाएगा, कहाँ के रहने वाले हैं दोस्तों, वो सारी की सारी जो है डिटेल आप यहाँ पर फिल कर देंगे। जैसे आप फिल करेंगे दोस्तों तो आपको सेव करना है और सेव करते ही आप नेक्स्ट ऑप्शन पर पहुंच जाएंगे। एप्लीकेशन की डिटेल है। अब देखिए यहाँ पर ये पूछा गया है कि आप जो है सैलरी कितनी है, आप कितनी सैलरी कमाते हैं, या अगर आप सैलरी नहीं करते हैं दोस्तों, आपका खुद का काम है तो कितना पैसा कमा लेते हैं वो देना है। इसके साथ साथ आप जो है यहाँ पर क्या कोई ईएमआई ऑलरेडी पहले से चला रहे हैं तो यस करेंगे या नो करेंगे, यस नो में ही ऑप्शन देना है। प्रोविडेंट फंड है कोई, यस नो में बताना है। सिविल स्कोर आपका है तो कितना है वो आपको यहाँ पर बताना है, कैटेगरी में आ जाएगा, नहीं है तो नहीं। इसके साथ साथ यहाँ पर आप देखेंगे कि loan के लिए credit card, debit card, credit card आपके पास है, है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। उसके बाद आपको सेव पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो फॉर्म है जो आपने भरा है उसकी पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। अब यहाँ पर ऑप्शन है कि भाई आप एक बार इसको पढ़ लें, पूरा की पूरी फाइल है, पढ़ने के बाद अगर आपको लगता है कहीं मिस्टेक की है तो आप एडिट पर क्लिक करके जो है उसको एडिट कर सकते हैं, और अगर लगता है कि बिल्कुल आपकी एप्लीकेशन सही है तो आपको सिर्फ कन्फर्म पर क्लिक करना है और आगे बढ़ जाना है। जैसे ही आप कन्फर्म पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से एप्लीकेशन आएगी कि thank you, your application has been successfully submitted. अब दोस्तों जैसे ही आपकी एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी, आपके पास माई जियो के तरफ से एक एसएमएस देखने को मिलेगा माई जियो पर, और इसके साथ साथ दोस्तों कंपनी की तरफ से आपको जो है एक कॉल आएगी, यानी कि कॉल आएगी पर आपका loan अप्रूव हो गया, आपको कॉल आएगी और बताया जाएगा कि आपको इतना loan मिलेगा, यानी कि जितना आपने अप्लाई किया है उतना मिलेगा या उससे कम मिलेगा। तो जो भी डिटेल होगी दोस्तों कंपनी की तरफ से बता दी जाएगी। और ये बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है दोस्तों, इसमें ऐसा भी नहीं है कि आपको एक्स्ट्रा ऐप कोई डाउनलोड करना नहीं। और अगर आपको यहाँ पर जो है loan मिल जाता है दोस्तों तो डेढ़ परसेंट पर मंथ के हिसाब से आपको ईएमआई देनी है। तो सारे का सारा दोस्तों बहुत ही ईजिली हो जाने वाला है। और उसके बाद जैसे अप्रूव हो जाएगा आपकी माई जियो ऐप पर ही आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। तो ये आसान सा तरीका था दोस्तों, आप माई जियो ऐप पर जाएं, वहां पर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद दोस्तों आपको जब मैक्सिमम loan मिलने की संभावना मैक्सिमम यहाँ पर है। तो ऐसे में आप एक बार ट्राई जरूर करें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।